चलिए दोस्तों, स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Bank Privatization को लेकर। मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस मानसून सत्र और इस फाइनेंशियल ईयर के दौरान किसी भी बैंक को Privatization नहीं किया जाएगा। इसके पीछे मेन कारण कौन सा है तो इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं। साथ ही बताऊंगा दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर Bank of India, Indian Overseas Bank, Central Bank of India और यहाँ पर बैंक ऑफ महाराष्ट्र जैसे बैंक है जिनको Privatization के लिए सरकार ने चुना था। लेकिन अब सरकार चाहती है कि इन चार पांच बैंकों का Privatization अगले मतलब फाइनेंशियल ईयर में किया जाएगा। तो इसके जो मेन रीज़न है, क्यों अभी सरकार इसको बैंकों को Privatization क्यों नहीं कर रही, तो इसका जो मेन रीज़न है तो दोस्तों सबसे पहले बता देता हूँ, कोरोना की वजह से काफ़ी लोगों द्वारा सरकार के खिलाफ है और विरोध भी सरकार को झेलना पड़ रहा है। इसके अलावा जो दूसरा मेन मुद्दा है किसान आंदोलन का, तो उसके खिलाफ भी सरकार के लोगों का काफ़ी गुस्सा है सरकार के खिलाफ। इसके अलावा जो तीसरा मेन रीज़न है दोस्तों, बैंक यूनियन द्वारा दी गई हड़ताल की धमकी भी एक मेन तीसरा रीज़न है। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, या अगर मान के चलिए ये बैंकों को Privatization किया जाता है तो यहाँ पर बैंक के कर्मचारी और बैंक के जो कस्टमर हैं उनके द्वारा भी यहाँ पर हड़ताल सरकार को देखनी पड़ सकती है। तो इसी हिसाब से मान के चलिए तीन या चार मुद्दे सरकार के खिलाफ बहुत ही ज़्यादा है, तो सरकार नहीं चाहती कि और भी कोई मुद्दा यहाँ पर आपको हम सरकार के खिलाफ देखने को मिले। तो इस वजह से मैं बता रहा हूँ दोस्तों, इस साल नहीं अगले मानसून सत्र दो हज़ार तेईस या बाईस के अंदर इन बैंकों को Privatization किया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये बहुत बड़ी खबर है। इसके अलावा बिजनेस स्टैंडर्ड रिपोर्ट के मुताबिक माने तो इन बैंकों का दो हज़ार तेईस के अंदर ही Privatization करने का फैसला लिया गया। तो इसके अलावा बहुत सारे टीवी नाइन भारतवर्ष पर भी इसका एक आर्टिकल दिया हुआ है। तो काफ़ी सारे ऐसे मीडिया में खबरें हैं जो आप आसानी से रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना।